पवित्र नर्मदा नदी की यात्रा। आज हम आपको ले चलेंगे भारत की प्राचीन और पवित्र नर्मदा नदी की यात्रा पर, जिसे रेवा के नाम से भी जाना जाता है। नर्मदा भारत के मध्य से बहती हुई लगभग 1300 किलोमीटर लंबी है और इसका उद्गम मध्य प्रदेश के अमरकंटक पठार से होता है। यह नदी, जिसे मां का दर्जा दिया गया है, भारतीय पौराणिक कथाओं और संस्कृति में विशेष स्थान रखती है। गंगा या यमुना की तरह नहीं, नर्मदा पश्चिम की ओर बहती है और अरब सागर में जाकर मिलती है। नर्मदा को भगवान शंकर की पुत्री कहा गया है। मान्यता है कि नर्मदा गंगा से भी प्राचीन है। हिंदू धर्मग्रंथों के अनुसार इसके जल में स्नान करने से सारे पाप धुल जाते हैं। यहाँ तक कि केवल नर्मदा के दर्शन से भी मोक्ष की प्राप्ति होती है, ऐसा कहा जाता है। नर्मदा के किनारे कई पवित्र शहर और मंदिर बसे हुए हैं, जैसे कि omkareshwar और महेश्वर, जहां भक्त आशीर्वाद लेने आते हैं। omkareshwar बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है, जो इसे धार्मिक दृष्टिकोण से अत्यंत महत्वपूर्ण बनाता है। नर्मदा नदी के किनारे भेड़ाघाट की संगमरमर की चट्टानें सबसे मनमोहक स्थलों में से एक हैं। यहाँ नदी इन सफ़ेद संगमरमर की विशाल चट्टानों को काटते हुए बहती है, जो एक अद्वितीय दृश्य प्रस्तुत करती है। नर्मदा सिर्फ एक नदी नहीं है, यह एक जीवन रेखा, भक्ति का प्रतीक और भारतीय इतिहास व अध्यात्म की साक्षी है। आइए नर्मदा की इस कालातीत सुंदरता को हमारे साथ खोजिए और भी यात्रा की कहानियों के लिए सब्सक्राइब करें।